हेलो स्टूडेंट्स, welcome और welcome back to class English simplified and thank you so much for joining us. तो स्टूडेंट्स, class 11th hornbill book का चैप्टर नंबर 8 है Silk Road. इसके हम value based question and answer को आज यहाँ कवर करेंगे और ये क्वेश्चन आपसे 5 या 6 मार्क्स में पूछे जा सकते हैं। तो स्टार्ट करते हैं स्टूडेंट्स हम अपने क्वेश्चन को। तो क्वेश्चन है हमारे पास, ही इज़ एन एडवेंचरर, कि वो एक एडवेंचरर व्यक्ति था यानी कि साहसी था। और ये किसकी बात हो रही है स्टूडेंट? ये हो रही है चैप्टर के ऑथर निक मिडल्टन की। But at heart more a meticulous academic than a daredevil, लेकिन वो एक साहसी होने के अलावा अंदर से एक वो बहुत ही एकेडमिक पर्सन थे, एक शिक्षाविद थे। Explain the truth of the statement about the author. अब ये जो ट्रुथ आप एक्सप्लेन कीजिए, ये जो स्टेटमेंट दी गई है ऑथर के बारे में, based on your reading of the travelogue Silk Road by Nick Middleton, कि निक मिडल्टन ने Silk Road में जो यात्रा वृत्तांत सुनाया है तो उसको पढ़कर आप ऑथर के बारे में, इस स्टेटमेंट के बारे में क्या समझ सकते हैं, बताइए कि वो एक्चुअली में एक साहसी व्यक्ति होने के अलावा एक एकेडमिक पर्सन थे। तो आंसर है author Nick Middleton is a very adventurous person and it is a professor in Oxford. कि जो ऑथर है निक मिडल्टन, ये एक बहुत ही ज़्यादा साहसिक व्यक्ति हैं और उसके साथ साथ वो ऑक्सफोर्ड यूनिवर्सिटी में प्रोफेसर भी हैं। He is an environmental consultant. अब वो एक पर्यावरण कंसल्टेंट है, यानी कि पर्यावरण के बारे में वो सलाह दिया करते हैं, सलाहकार हैं। And has written many articles for newspapers and magazines. और इसके अलावा उन्होंने बहुत सारे आर्टिकल्स लिखे हैं एनवायरनमेंट के बारे में, पर्यावरण के बारे में, न्यूज़पेपर्स के लिए और मैगजीन्स के लिए। As well as he has written 16 books, और इसके साथ साथ वो 16 बुक्स को भी लिख चुके हैं। He teaches geography at Oxford University. अब वो ऑक्सफोर्ड यूनिवर्सिटी में भूगोल के प्रोफेसर रहे। And often keeps researching on the environment, और इसके बाद अक्सर भी वो जो पर्यावरण है इसके ऊपर रिसर्च करते रहते हैं। His interest is in desert area and how many types of environment exist on this earth and what is the climate there. अब उनका जो इंटरेस्ट रहा वो डेजर्ट एरिया में रहा और उसके साथ साथ कितने तरीके का एनवायरनमेंट इस धरती पर है और वहाँ पर क्या क्लाइमेट, क्या मौसम रहता है, तो इसके बारे में वो लगातार रिसर्च करते हैं। He keeps writing articles on them, उसके साथ साथ वो इसके ऊपर अपने आर्टिकल्स वगैरह को लिखना जारी रखते थे। After reaching Hor, what he has struck by was not the natural beauty of the place but the litter all around the area left by tourist.
अब जब वो होर पर पहुँचे तो वहाँ पर उन्हें उसकी सुंदरता देखने के बजाय उन्होंने क्या देखा स्टूडेंट्स? उन्होंने देखा कि इस स्थान पर टूरिस्ट के द्वारा कितनी गंदगी को फैलाया गया है, क्योंकि वो एक शिक्षावादी व्यक्ति थे, पर्यावरण के ऊपर हमेशा आर्टिकल्स वगैरह लिखा करते थे। तो होर पहुंचकर भी वो उस स्थान की खूबसूरती को तो बाद में देखते, पहले उनका ध्यान वहाँ फैली गंदगी पर चला गया। He became very disappointed that how humans are spoiling the environment with their mistakes. और वो ये देखकर बहुत ही ज़्यादा डिसअपॉइंटेड हुए कि ह्यूमन किस तरीके से अपनी गलतियों के कारण एनवायरनमेंट को बहुत ज़्यादा नुकसान पहुंचा रहा है। Humans are destroying the natural gifts given by God. और जो नेचुरल गिफ्ट जो है भगवान ने उन्हें दिए हैं तो वो किस तरीके से उनको ख़त्म करने की कगार पर लगा रहा है। तो जब वो होर पहुँचे, क्योंकि होर जो है एक बहुत ही ज़्यादा नेचुरल प्राकृतिक भगवान के दिया हुआ एक ऐसा गिफ्ट है, इतना सुंदर है जो इसे धरती का हेवन कहा जाता है, स्वर्ग कहा जाता है, लेकिन वहाँ पर भी इंसानों ने क्या हाल किया, इसको देखकर वो बहुत ही ज़्यादा डिसअपॉइंट हो गए। He was a bold personality but despite this he was also a very caring person. अब वो एक बहुत ही ज़्यादा बोल्ड पर्सनैलिटी के व्यक्ति हैं, लेकिन इसके बावजूद वो एक बहुत केयरिंग पर्सन भी हैं। He gives a graphic details of the mountains terrain, the snow covered mountains and roads and the pure behaviour of the people he met there. और उन्होंने एक बहुत ही ग्राफिक डिटेल दी वहाँ पर जो पहाड़ों की चोटियाँ थी उसकी, और उसके साथ साथ जो बर्फ़ से ढके हुए माउंटेन्स थे और रोड्स थी उनके, और उसके साथ जो वहाँ जो लोग उन्हें मिले उनके प्योर बिहेवियर की, कि किस तरीके से उनके बिहेवियर में एक बहुत ही शुद्धता भरी हुई है। While traveling through the roads, he enjoyed the earth's natural scenery and highlighted the mistakes made by human beings with it. और जब वो रोड्स के द्वारा यात्रा कर रहे थे तो उन्होंने पूरी तरह से आनंद लिया इस धरती के नेचुरल सीनरीज का, और उसका बहुत खूबसूरती से उन्होंने वर्णन भी किया। लेकिन इसके साथ साथ वो ह्यूमन बींग्स के मिस्टेक्स को भी जो है हाईलाइट करते रहे कि किस तरीके से ह्यूमन जो है अपनी गलतियों के कारण इतने सुंदर पर्यावरण को भी बर्बाद करने में लगा हुआ है। This proves that he was an easy going and brave personality. और यही साबित करता है कि वो एक बहुत ही ज़्यादा इजी गोइंग और ब्रेव पर्सनैलिटी के व्यक्ति हैं। But at heart he was an academic, लेकिन दिल से वो सच में ही एक एकेडमिक व्यक्ति हैं, यानी कि एक शिक्षाविद हैं। He was an environmentalist and did not like human interference with nature. में उनके द्वारा दिए गए इस यात्रा के वृत्तांत को पढ़ने के बाद हमें यही लगता है स्टूडेंट्स कि वो एक साहसिक व्यक्ति थे, बहुत ज़्यादा घूमना उन्हें पसंद था, प्रकृति के नज़दीक रहना उन्हें पसंद था। तो इसी वजह से जो ह्यूमन जो था इंटरफेयर जो करता है नेचर के साथ, तो वो उन्हें बिल्कुल भी पसंद नहीं था। तो उम्मीद है स्टूडेंट ये आंसर आपको बहुत अच्छे से क्लियर हुआ होगा। वीडियो को लाइक कमेंट शेयर जरूर कीजिए। चैनल को सब्सक्राइब करके नोटिफिकेशन बेल को प्रेस कीजिए, ऑल पर हिट कीजिए ताकि आने वाला हर वैल्यूबल वीडियो आप तक पहुंचे। मिलते हैं हम आपसे अपने नेक्स्ट वीडियो में। Keep watching, stay connected. Thank you.